Hello students, मैं विशाल गुप्ता आपका टीचर। इस वीडियो में मैं आपको क्लास इलेवेंथ सब्जेक्ट अकाउंटेंसी का जो चैप्टर हम कर रहे हैं accountingequation, उसका क्वेश्चन नंबर ये देखिए जो सेवन है, ठीक है जी, और eighth from the book of D.k.goel, वो हम करने जा रहे हैं, सेवन्थ और एट्थ क्वेश्चन, ठीक है जी। तो स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन से accountingequation का, ठीक है जी। आप भी अपने बुक खोल लीजिए eight point two seven. Students, अगर आपके पास ये बुक नहीं है तब भी आप इस क्वेश्चन को मेरे साथ अच्छे तरीके से समझ सकते हो, बिकॉज इसकी जो भी ट्रांजैक्शन है वो कॉमन सी ट्रांजैक्शन होती हैं। कोई भी बुक, किसी भी ऑथर की बुक आप चाहे ले लीजिए, सब में कॉमन सा ही ट्रांजैक्शन होता है, ठीक है जी। और वैसे भी मैं ट्रांजैक्शन को इसके साथ लिख ही रहा हूँ ताकि आपको कोई दिक्कत ना आए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं question number seventh. Question number seventh का मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ ऐसे accountingequation के फॉर्म में, उसका फॉर्मेट बना लीजिए आप, ठीक है जी। ये रहा, पहले आ जाएगा हमारा सीरियल नंबर, ठीक है जी, ये आ जाएगा ट्रांजैक्शन के लिए जगह, और इतना एरिया हमारा एसेट्स के लिए आ जाएगा, ठीक है जी, और बाकी लायबिलिटी प्लस कैपिटल, ठीक है। तो अभी मैं इसको फिल करता हूँ आपके लिए, ओके। तो चलिए इसमें हम लिखते हैं सबसे ऊपर accountingequation, जैसा कि हम पहले लिखते हैं accountingequation यहाँ लिख लीजिए, ओके। और यहाँ आ गया हमारा सीरियल नंबर, ये आ गया ट्रांजैक्शन, राइट जी, और ये आ गया एसेट्स, ये आ गया is equal to liabilities plus capital, ठीक है जी। और इसमें क्या आएगा, सबसे पहला ट्रांजैक्शन, पहला ट्रांजैक्शन सेवन्थ का है स्टार्टेड बिजनेस विद कैश, तो यहाँ लिख लीजिए started business with cash, started business with cash. Cash कितने का है, एक लाख बीस हज़ार, इज इक्वल टू कैपिटल एक लाख बीस हज़ार, ठीक है जी। तो अब यहाँ पे हम लाइन लगा देंगे। स्टूडेंट्स, लाइन को आपने बहुत सोच समझ के और कूल माइंड से लगाना है। अगर गलत लाइन लगती जाएगी तो आपकी इक्वेशन गलत तरीके से प्रेजेंट होगी, ठीक है जी। हाँ जी, तो ये आ गया एक लाख बीस हज़ार इज इक्वल टू ज़ीरो प्लस एक लाख बीस हज़ार। दूसरा, ए के बाद बी, ए के बाद अब बी ट्रांजैक्शन कैसे लिखेंगे हम, परचेज गुड्स फॉर कैश, यहाँ लिखे परचेज्ड गुड्स फॉर कैश। तो इसका कैसे बनेगा, कैश का परचेज का ये स्टॉक आ जाएगा यहाँ पे, ठीक है। यहाँ क्या करेंगे हम, स्टॉक लिख लेंगे, यहाँ पे लिख लेंगे स्टॉक। और स्टॉक कितने का उसने खरीदा है, दस हज़ार का, ठीक है जी। और यहाँ से क्या माइनस हो जाएगा, दस हज़ार माइनस हो जाएगा। और यहाँ पे आ जाएगा न्यू इक्वेशन, एक लाख दस हज़ार प्लस दस हज़ार सी रेंट रिसीव्ड पाँच हज़ार का पाँच हज़ार आ गया, ठीक है जी, रेंट रिसीव आ गया। ओके, चलो रेंट रिसीव कैश में आता है। अब यहाँ पे हम फिर बना लेंगे न्यू इक्वेशन। न्यू इक्वेशन आ जाएगी एक लाख पंद्रह हज़ार की, एक लाख पंद्रह हज़ार प्लस दस हज़ार is equal to zero plus एक लाख पच्चीस हज़ार। ओके, सी के बाद डी, डी का क्या है, सैलरीज आउटस्टैंडिंग। सैलरीज आउटस्टैंडिंग जैसे कि आपको नाम से ही पता चल रहा है, आउटस्टैंडिंग तो लाइबिलिटी होती है, ये पे नहीं हुई बट एक्सपेंस भी है ना सेम टाइम पे, तो यहाँ पे हम लिखेंगे सैलरी आउटस्टैंडिंग, ठीक है। ये कितने रुपए की सैलरी आउटस्टैंडिंग, यहाँ दो हज़ार रुपये की लाइबिलिटी बना देंगे और उसी पीरियड का ये क्या बन जाएगा, एक्सपेंस बन जाएगा और इसमें से कैपिटल में से माइनस हो जाएगा, कैपिटल से क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा, ठीक है जी। समझ लग गई ना आपको, सैलरी आउटस्टैंडिंग लाइबिलिटी है। तो यहाँ लिखेंगे न्यू इक्वेशन, न्यू इक्वेशन में आ जाएगा एक लाख पंद्रह हज़ार यहाँ और दस हज़ार ये आ गया, इज इक्वल टू दो हज़ार की लाइबिलिटी है प्लस एक लाख तेईस हज़ार यहाँ पे आ गया। डी के बाद ई, ई क्या चीज़ है बेटे, ई है received interest, received interest, received interest कितने का है, सात सौ रुपये का, प्लस सात सौ और ये इनकम हो जाती है हमारी, ठीक है। सिंपल सी इक्वेशंस हैं, इसको आप तरीके से कूल माइंड से अटेम्प्ट करते जाइए, क्योंकि आपको पता है कि इसमें हमने डबल एस्पेक्ट रिकॉर्ड करना होता है, ठीक है। एक लाख पंद्रह हज़ार सात सौ ये आ जाएगा प्लस दस हज़ार ये आ जाएगा इज इक्वल टू दो हज़ार प्लस <clears throat> एक लाख तेईस हज़ार सात सौ ही आ जाएगा। ई के बाद एफ ट्रांजैक्शन क्या है बेटे, good sold for cash, good sold for cash, सात हज़ार का सामान बिका, सात हज़ार का कैश आया सॉरी, और पाँच हज़ार का सामान बिका और दो हज़ार का प्रॉफिट कैपिटल में ऐड हो जाएगा। ठीक है स्टूडेंट्स, कॉस्ट प्राइस कितना था स्टॉक का, पाँच हज़ार का, वो पाँच हज़ार हमने लेस कर देना है, सात हज़ार ऐड कर देना है और दो हज़ार का प्रॉफिट ऐड हो गया। न्यू इक्वेशन, तो ये आ जाएगा एक लाख बाईस हज़ार सात सौ। ठीक है जी, इज इक्वल टू दो हज़ार जमा एक लाख पच्चीस हज़ार सात सौ। एफ के बाद G, goods destroyed by fire, goods destroyed by fire, ये लॉस है तो स्टॉक उतने रुपए का हमारा आग से जल गया, कितना आ गया ये पाँच सौ रुपया माइनस कर देंगे स्टॉक में से, और ये लॉस भी होता है और ये कैपिटल से भी माइनस हो जाएगा डबल एस्पेक्ट के फॉर्म में। ठीक है स्टूडेंट्स, तो चलिए अब यहाँ हमारी सारी ट्रांजैक्शंस कंप्लीट हो गई हैं और अब मैं जो नीचे लिखूंगा न्यू इक्वेशन नहीं लिखूंगा, अब लिखेंगे हम इसमें फाइनल इक्वेशन, फाइनल इक्वेशन। तो अब यहाँ पे कैश कितना है, कैश है एक लाख बाईस हज़ार सात सौ, साथ के साथ आप आंसर भी मिलाइए, यही आंसर आपका एक लाख बाईस हज़ार सात सौ। और स्टॉक कितना है पैंतालीस सौ रुपये का, is equal to liability side में हमारी आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस कितने हैं दो हज़ार के, और ये कितना है एक लाख पच्चीस हज़ार दो सौ, एक लाख, एक लाख पच्चीस हज़ार दो सौ। ओके जी, ठीक है स्टूडेंट्स, चलिए ये हो गया हमारा सेवन्थ क्वेश्चन। अब हम अटेम्प्ट करेंगे एट्थ क्वेश्चन। चलिए एट्थ क्वेश्चन मैं आपको यहाँ कराता हूँ। एट्थ क्वेश्चन के लिए भी आप वैसे ही फॉर्मेट बनाइए। ये रहा फॉर्मेट। ओके जी, सिंपल सा फॉर्मेट है, अब तक तो आपको याद हो गया होगा। <clears throat> यहाँ लिखिए accounting इक्वेशन, ये आ गया सीरियल नंबर, ट्रांजैक्शन, Assets are equal to liabilities plus capital, ठीक है जी। उसके बाद इसका ए पॉइंट क्या है, एट्थ क्वेश्चन का ए पॉइंट नेचुरली कैश से ही स्टार्ट होता है। वो लाया है दो चीज़ें, एक कैश और stock. Started business with cash and stock, तो यहाँ पे ही स्टार्ट बिजनेस होगा, started business with cash and stock. कितने का ये आ गया कैश, कितने का आया कैश, एक लाख चालीस हज़ार का प्लस स्टॉक, स्टॉक हो गया दो लाख पचास हज़ार का, तीन लाख नब्बे हज़ार का। यहाँ बन जाएगा इक्वेशन एक लाख चालीस हज़ार प्लस दो लाख पचास हज़ार is equal to zero plus तीन लाख नब्बे हज़ार। और उसके बाद बी ट्रांजैक्शन क्या है, सोल्ड स्टॉक, सोल्ड गुड्स बेचा उसने पचास हज़ार का एट ए प्रॉफिट ऑफ पच्चीस परसेंट, ठीक है। तो यहाँ पे पहले मैं लिखूंगा सोल्ड गुड्स एट प्रॉफिट, ठीक है। यहाँ से इतनी ट्रांजैक्शन लिख के सामान कितने का बिका आपका, पचास हज़ार का, तो यहाँ से मैं पचास हज़ार माइनस कर दूंगा और पच्चीस परसेंट इसका ये आ जाएगा साढ़े बारह हज़ार। पचास हज़ार का पच्चीस परसेंट कितना है, साढ़े बारह हज़ार, वो तो प्रॉफिट हो गया, प्लस साढ़े बारह हज़ार यहाँ प्रॉफिट ऐड कर देंगे। और साथ में बिका कितने पे है ये कुछ नहीं बताया, जब कुछ नहीं बताया होता तो फिर ये कैश पे होता है, ठीक है। तो ये आ जाएगा बासठ हज़ार पाँच सौ, तो बासठ हज़ार पाँच सौ यहाँ भी ऐड कर लेंगे, ठीक है स्टूडेंट्स। <coughs> अब यहाँ पे क्या आ जाएगा, new equation, sold goods at profit बासठ हज़ार पाँच सौ आ गया प्रॉफिट प्लस ऐड करके कॉस्ट में, क्योंकि कॉस्ट प्राइस कितना था पचास हज़ार का, कॉस्ट प्राइस कितना बेटा हमारा पचास हज़ार का, प्रॉफिट कितना साढ़े बारह का, और कैश में कितना मिलेगा बासठ पाँच सौ। तो ये बनेगा न्यू इक्वेशन दो लाख दो हज़ार पाँच सौ प्लस दो lakh is equal to zero plus तीन लाख नब्बे हज़ार बारह, ये आ जाएगा इसमें चार लाख दो हज़ार पाँच सौ। ये कितना आ जाएगा? चार लाख दो हज़ार पाँच सौ। बी के बाद अब सी ट्रांजेक्शन क्या है? Deposit into bank account. Yes, ये एक नई चीज़ आई है आपके लिए, डिपॉजिट, ये ट्रांजेक्शन नहीं आई है। डिपॉजिटेड इनटू बैंक मतलब बैंक अकाउंट खोलेंगे इनटू बैंक। आपको पता है कि कैश भी एसेट होती है और बैंक भी एसेट होती है। उसने क्या किया, बैंक में पैसा जमा कराया है और कैश माइनस कर देंगे एक लाख अस्सी हज़ार का और बैंक में ऐड हो जाएगा। ठीक है जी, दोनों एसेट है, एक एसेट कम हो गई, दूसरी एसेट बढ़ गई। ठीक है जी, डिपॉजिट इनटू बैंक। चलिए अब इसकी भी हम न्यू इक्वेशन बना लेते हैं। इसकी क्या बनेंगे, न्यू इक्वेशन। ओके बेटा, ये आ जाएगा आपका दो सौ दो पाँच सौ माइनस एक लाख अस्सी हज़ार, ये बन गया दो, इसका कितना बच गया बाईस हज़ार पाँच सौ। ये कितना बच गया बाईस हज़ार पाँच सौ बच गया ये, क्योंकि ये प्लस था ना दो लाख पाँच, दो हज़ार पाँच सौ, उसमें से एक अस्सी माइनस कर गया। और स्टॉक कितने का हमारे पास दो लाख का। स्टॉक कितने का बेटे दो लाख का। और बैंक का बैलेंस एज एसेट बढ़ गया एक लाख अस्सी हज़ार का। ठीक है, वो एक ही बात है कि इधर से प्लस माइनस होकर इधर चला गया, बिकॉज हमें डबल एस्पेक्ट रिकॉर्ड करना होता है। मैं बार बार ये वर्ड यूज़ कर रहा हूँ डबल एस्पेक्ट, क्योंकि आपको ये हमेशा याद रखना है कि accounting में हम डबल एंट्री सिस्टम फॉलो करते हैं, डबल एस्पेक्ट रिकॉर्ड होता है हर ट्रांजेक्शन का। Purchase goods from Mohan, naturally अब जब परचेज किया है मोहन से, गुड्स फ्रॉम मोहन, तो ये क्या होगा, हमारा क्रेडिटर बन जाएगा। स्टॉक अस्सी हज़ार का हमारा बढ़ गया और यहाँ लाइबिलिटी भी अस्सी हज़ार की इंक्रीज हो जाएगी। और ये इतना तो आपको पता ही होगा कि जब मैं प्लस का साइन साथ में नहीं लगा रहा तो उसका मतलब वो प्लस ही होता है। हालांकि प्लस का साइन लगा लेना चाहिए, और यदि प्लस का साइन नहीं लगाओ तो इसका मतलब वो ऐड ही है मैथमेटिकली, अंडरस्टूड। हाँ, माइनस के साथ वो माइनस लगाना ज़रूरी है। कई बार हाँ, काफ़ी बच्चे या टीचर्स आपको इंसिस्ट करेंगे कि माइनस की जगह आप ब्रैकेट का साइन लगा लीजिए, वो भी ठीक है, ठीक है जी। बट मैं आपको माइनस के साइन या प्लस के साइन के साथ ही बता रहा हूँ, क्योंकि यू आर द बिगनर्स, आप अभी बिल्कुल फर्स्ट टाइम कर रहे हो, तो इसलिए मैं आपके साथ कोई एडवेंचर नहीं करना चाह रहा। सो बेसिक चीज़ों के साथ ही, बेसिक तरीके से ही हम इसको अंडरस्टैंड करेंगे। ये आ गया दो लाख अस्सी हज़ार, दो लाख अस्सी हज़ार जमा एक लाख अस्सी हज़ार, ये बैंक का आ गया, इज इक्वल टू अस्सी हज़ार, ठीक है, प्लस चार लाख दो हज़ार पाँच सौ, ठीक है जी। चलिए आप आंसर को मिला लेते हैं। हाँ जी, आंसर को मिलाने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, ये देखो पहले कैश है बाईस हज़ार पाँच सौ का, ये मैं फिर दो लाख पाँच हज़ार लिख दिया, बाईस हज़ार पाँच सौ का कैश कितना है बाईस हज़ार पाँच सौ का ना, ठीक है। और स्टॉक कितना है दो लाख अस्सी हज़ार का, बैंक कितना है एक लाख अस्सी हज़ार का, ओके। क्रेडिटर्स कितने हमारे पास अस्सी हज़ार के, और कैपिटल का बैलेंस है चार लाख दो हज़ार पाँच सौ का। ठीक है स्टूडेंट्स, ये क्वेश्चन एक बार आपको मैं सारा दिखा देता हूँ। हाँ जी स्टूडेंट्स, ये बाईस हज़ार पाँच सौ है, माइंड इट, वो एक ज़ीरो मेरे से ज़्यादा लग गई थी, बाईस हज़ार पाँच सौ ही है। ओके जी, तो इसी के साथ ये क्वेश्चन मैं कंप्लीट करता हूँ और वीडियो भी यहीं कंक्लूड होती है। आई होप कि आपको अच्छे से समझ आ गया होगा। ठीक है जी, आप इसी तरह मेरे चैनल से वीडियोस देखते रहिए और अपने टॉपिक्स क्लियर करते रहिए। ओके जी, डन।